बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे क्लीनर का इंटरव्यू पास कैसे करें। कुछ लोग कहते हैं क्लीनर का इंटरव्यू बहुत मुश्किल है, पास नहीं होता। ऐसा नहीं है, इंटरव्यू इंग्लिश में होता है लेकिन आसान होता है, ठीक है ना। तो कुछ टिप्स बताऊंगा, दो टिप बताऊंगा, बाकी पांच ऐसे सवाल बताऊंगा जो हर इंटरव्यू में पूछे जाते हैं, आपको अच्छे से आने चाहिए। आपको अपनी जो इंटरव्यू की तैयारी है उसमें ये पांच सवाल दो टिप शामिल कर लें, आपका इंटरव्यू हंड्रेड परसेंट पास हो जाएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इसी तरह की इन्फॉर्मेशन वीडियोज़ आपको इस चैनल पर मिलती रहेंगी। तो वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, क्लीनर का जो इंटरव्यू होता है वो पहले इंग्लिश में होता है। पहली बात इंग्लिश में होता है, हिंदी उर्दू अगर आप गल्फ़ कंट्री में अप्लाई कर रहे हैं उसकी बात कर रहा हूँ, तो इंग्लिश में होता है, मुश्किल नहीं होता, आसान होता है, बिल्कुल आसान होता है। कोई मैं कतर की भी बात नहीं कर रहा, मैं सब कंट्रीज़ की, गल्फ़ कंट्री में तकरीबन पाँच छः कंट्री आती हैं, सऊदीया, Dubai, Kuwait, Oman, Bahrain, Qatar, छः सात छः लगा लें, ठीक है ना, अभी समझ लीजिएगा। तो जो कंट्रीज़ आती हैं इससे हट कर भी आप यूरोप, यूके, ऐसी यूरोप कंट्री, इनमें भी यही पांच सवाल और दो टिप आप शामिल कर लें। कुछ लोग कहते हैं मैं यूके के लिए ट्राई कर रहा हूँ, यही सवाल मैं चला सकता हूँ। आप ये पांच सवाल जो मैं इस वीडियो में टिप भी और सवाल भी, वो आप अपनी तैयारी में शामिल कर लें, इंशाल्लाह वो उनमें से आपको हंड्रेड परसेंट सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है। तो वीडियो शुरू करते हैं। जो हमारी पहली टिप है, पहले मैं दो टिप है उनको बात करता हूँ, उसके बाद मैं सवालों की तरफ आता हूँ। जो पहली टिप है वो आपने क्लीनर के बारे में जो भी सामान होता है ना, कचरा उठाने के लिए, साफ़ सफाई करने के लिए, आपको स्क्रीन पर भी दिख रहा है, ये चीज़ों के आपको नाम आने चाहिए, इनको इंग्लिश में क्या कहते हैं, ठीक है ना। आपने इनके नाम अच्छे से याद कर लेने हैं। आप झाड़ू लगाते हैं, झाड़ू को इंग्लिश में क्या कहते हैं, आप बुरश से कचरा साफ़ करते हैं या कपड़े से अलमारी साफ़ करते हैं, इन चीज़ों के आपको नाम आने चाहिए। स्क्रीन पर आपको तकरीबन बारह से पंद्रह चीज़ों के नाम दिख रहे हैं इंग्लिश में, आपने इनको अच्छे से याद करना है, अच्छे से पढ़ना है और कोशिश करें रट्टा ऐसा मारें कि जब वो पूछें आप फ़ौरन जवाब दें। ये नहीं है कि आप रुकें और फिर जवाब दें। रुकने से, जवाब देने से आपका जो इंटरव्यू है वो आधा फेल हो जाता है, वो वो उनको कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसको पास करें या ना करें, क्योंकि आपको अगर उसी टाइम जवाब देंगे तो आपका कॉन्फिडेंस उनको अच्छा लगेगा। इसलिए जवाब गलत भी दे देंगे, मसलन मिलता जुलता गलत थोड़ा सा हो जाए चल जाता है, लेकिन अच्छे से और उसी वक्त जवाब दें, ज़्यादा सोचें ना। समझ लग गई? पहली टिप आपको क्लियर होगी कि इन चीज़ों के नाम याद कर लें और अच्छे से याद कर लें, रट्टा मार लें ताकि भूलें ना, जब वो पूछें तो फ़ौरन जवाब दें। जो हमारी दूसरी टिप है, आपको जब क्लीनर का वो इंटरव्यू होता है तो उसमें एक हाथों से प्रैक्टिकल करवाया जाता है। प्रैक्टिकल क्या होता है कि आपको कोई भी चीज़ दे सकते हैं कि ये चीज़ है, इसको साफ़ करो, इसको क्लीन करो, तो आपने उसको इतनी अच्छी से अच्छे से क्लीन करना है कि वो कोई भी उस पर मसलन डस्ट वगैरह या कचरा वगैरह रह ना जाए। वो आपकी गलती पकड़ेंगे, आपने उनको गलती पकड़ने का मौका ही नहीं देना। आपने अच्छे से क्लीन करना है, अच्छे से साफ़ करना है। और इसी तरह दो टिप हमारी कंप्लीट होती हैं। पहली टिप क्या है कि ये जो क्लीनर के टूल्स हैं इनके नाम आपको अच्छे से आने चाहिए, और दूसरी आपको जो प्रैक्टिकल करवाते हैं, हाथों से टेस्ट लेते हैं, कोई चीज़ साफ़ करवा सकते हैं, कुछ भी साफ़ करवा सकते हैं, तो आप उसको अच्छे से क्लीन कीजिएगा, दिल लगाकर वही पाँच दस मिनट में आपने अच्छे से क्लीन करना। बाद में जब आपकी जॉब लग जाए तब तो कोई बात नहीं, अगर कोई गलती रह भी जाए तो आप चांस मिलते रहते हैं। तो ये इंटरव्यू में अगर आप इंटरव्यू पास करेंगे तभी तो आपको आगे जॉब मिलेगी ना। तो इंटरव्यू में आपने ख्याल और अच्छे से समझदारी से जवाब देने। तो अभी हम बात करते हैं जो पांच सवाल जो क्लीनर की जॉब में पूछे जाते हैं, ठीक है ना, तो उन पर हम बात करते हैं। वो मैं इधर स्क्रीन पर भी चला दूंगा, इंग्लिश में आते हैं लेकिन मैं आपसे हिंदी में शेयर करूंगा ताकि आपको समझ आए। कुछ लोग कहते हैं कि हमें इंग्लिश नहीं आती, आप हिंदी में बोलें या उर्दू में बोलें, हिंदी उर्दू बोलने में सेम है, तो हम उसको ट्रांसलेट कर लेंगे इंग्लिश में। तो ठीक है, मैं आपको हिंदी में बता देता हूँ। पिछली वीडियो मैंने एक बता बनाई थी दो तीन महीने पहले, वो इंग्लिश में बनाई थी। कुछ लोगों के मसले आ रहे थे, हमें इंग्लिश ज़रा समझ नहीं आ रही, वीक है, तो आप हिंदी या उर्दू दोनों में से एक लैंग्वेज में बना दें, हम उस उन सवालों को ट्रांसलेट कर लेंगे। जो हमारा पहला सवाल है, tell me about yourself, यानी अपने बारे में हमें बताएं। हर इंटरव्यू में पूछे जाते हैं, ठीक है ना, जहां भी आप जॉब के लिए अप्लाई करेंगे ये सवाल लाजमी पूछा जाएगा, tell me about yourself, अपने बारे में बताएं। पहला सवाल, आपने अपने बारे में शॉर्ट सा बता देना, मेरा नाम, मेरा घर, मेरी तलीम, मैंने क्या पढ़ा, किधर से पढ़ा, क्यों क्लीनर में आना चाहता हूँ, तो ऐसे बता देना। उसके बाद दूसरा जो सवाल होता है, आपका क्लीनर के काम में कितना एक्सपीरियंस है। दूसरा सवाल, क्लीनर के काम में कितना एक्सपीरियंस है, आपने बता देना मेरा दो साल का एक्सपीरियंस है। जैसे भी आपने अपने दिमाग को रेडी किया होता है सवालों के लिए, आप इनके सवाल बोलेंगे, मैं इनके सवालों पर जवाब भी ऐड करता चलूँगा अगली वीडियो में। इस वीडियो में हम सिर्फ सवाल सवालों पर बात कर रहे हैं। दूसरा सवाल क्या है कि आपका क्लीनर में कितना एक्सपीरियंस है। हर इंटरव्यू में कंपनी पूछती है क्लीनर के कि आपका क्लीनर में कितना एक्सपीरियंस है, क्योंकि एक्सपीरियंस बहुत डिपेंड करता है। आप अगर फ्रेश हैं तो आपको क्लीनर का कोई काम नहीं मालूम, तो फिर कंपनी को इधर मुश्किल होती है आपको गाइड करने में, आपको समझाने में, आपसे काम लेने में।
तो दूसरा सवाल, आपका क्लीनर में कितना एक्सपीरियंस है। जो तीसरा सवाल है कि आप क्लीनर की जॉब में क्यों आना चाहते हैं, यानी और भी जॉब हैं, आप सिक्योरिटी में आ जाएं, आप लेबर में चले जाएं, आप इलेक्ट्रीशियन में चले जाएं, आप हेल्पर में चले जाएं, आप क्लीनर में क्यों आना चाहते हैं। तीसरा सवाल, क्लीनर में क्यों आना चाहते हैं। आपने बता देना है कि आप क्लीनर में क्यों आना चाहते हैं। हर बंदे ने एक दिल में जवाब सोचा होता है कि मैं क्लीनर में आना चाहता हूँ, मेरे दिल की ख्वाहिश है, या जो भी आपने सोचा होगा, छोटा सा जवाब आपने उनको दे देना है। जो हमारा चौथा सवाल है कि क्लीनर के काम में आपको हर सबसे अच्छी चीज़ क्या लगती है, यानी क्लीनर में आप आ रहे हैं तो आपको सबसे अच्छा क्लीनर में क्या लगता है। आपने उनको बता देना कि मुझे साफ़ सफाई करना और साफ़ सफाई आप खुद भी साफ़ सुथरा रहना, ऐसे मसलन अपने हिसाब से आपने जवाब दे देना है। तो मैं जल्दी जल्दी बता रहा हूँ क्योंकि वीडियो फिर लंबी हो जाएगी तो फिर मुश्किल हो गई है। नेक्स्ट वीडियो हम अगर आप बोलेंगे तो जवाब भी ऐड करते चलेंगे, तफसील से जवाब ऐड करेंगे और आपको गाइड करेंगे। जो हमारा पांचवा सवाल है कि आप क्लीनर की जॉब में कौन कौन सी शिफ्ट में काम कर सकते हैं, यानी मॉर्निंग से कर सकते हैं या नाइट में कर सकते हैं या आफ्टरनून में कर सकते हैं। अभी मैं ये सवाल का जवाब देता चलूँ, काफ़ी लोग इस सवाल से फेल हो जाते हैं। वो ये कहते हैं कि आप हमें कोई भी शिफ्ट दे दें हम काम कर लेंगे, ठीक है ना। आपने ये जवाब नहीं देना, ये जवाब गलत है, क्योंकि वो इससे बंदे का अंदाज़ा लगा लेते हैं ये कितना काम वाला है और कितना काम चोर बंदा है। आपने उनको जवाब देना है कि मैं मॉर्निंग भी कर सकता हूँ, नाइट भी कर सकता हूँ, ऐसे जवाब देना। मसलन ये नहीं कहना कोई भी मैं कर सकता हूँ, कोई भी का लफ्ज़ अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो आप फेल हो सकते हैं। लेकिन अगर आप ये कहें कि मैं मॉर्निंग भी कर सकता हूँ, नाइट भी कर सकता हूँ, आफ्टरनून भी कर सकता हूँ, ठीक है ना। अभी मैंने ये जवाब कहाँ से पूछा, मैंने एक क्लीनर है इधर शॉपिंग मॉल में मैं गया था, मैंने उससे पूछा ये कि आपको कौन कौन से सवाल पूछे गए थे। ये पांच सवाल जो मैंने आपको बताए हैं और दो टिप बताई हैं, ये मैंने उस क्लीनर वाले से पूछे हैं, अपनी तरफ से या किसी यूट्यूब से सर्च करके कॉपी करके नहीं बताए। तो आप ये पांच सवाल अपनी तैयारी में ऐड करें, इंशाल्लाह आपका जो क्लीनर का इंटरव्यू है वो पास हो जाएगा, आप कतर आ जाएंगे या जहां भी आप जाना चाहते हैं आप चले जाएंगे। तो उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।